नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पे। District health and family welfare society Hisar Haryana में आपके वैकेंसी निकाली है। एडवर्टाइजमेंट डेट देख देख सकते हैं आप, तीन अगस्त 2021। तो district health and family welfare society Hisar ने आपके वैकेंसी निकाली है और कौन सी वैकेंसी है आपकी उसके बारे में हम डिटेल से बात करेंगे। कॉन्ट्रैक्ट बेस पे आपकी भर्ती होने वाली है 2021-22 के बैच के लिए। तो चलिए अब चलते हैं वैकेंसीज़ के ऊपर। तो सबसे पहली जो पोस्ट है वो आपकी मेडिकल ऑफिसर, ठीक है। नंबर ऑफ पोस्ट इसमें टोटल सिक्स है और एंट्री लेवल जिसमें आपका पे स्केल रहेगा वो रहेगा आपका fifty thousand per minute, sorry per month. वहीं क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस की बात की जाए तो इसमें एम बी बी एस मांगा गया किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से और knowledge of Hindi up to matric standard आपके पास होना चाहिए। नेक्स्ट है Ayush medical officer, total post इसमें थ्री है, सॉरी फोर है, तीन मेल के लिए और एक फीमेल के लिए। इसमें अगर पे स्केल की बात की जाए तो आपका जो पे स्केल रहेगा वो रहेगा आपका अट्ठारह हज़ार सात सौ पचास पर मंथ। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो इसमें डिग्री मांगी मांगी गई है आयुर्वेदा में, आपके पास एजुकेशन क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। या फिर डिग्री हो आपके पास होम्योपैथी में हो तो आप तो भी इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और नेक्स्ट देख लेते हैं अब हम कौन सी वैकेंसी है। तो नेक्स्ट वैकेंसी की तरफ चलते हैं, वो है आपकी स्टाफ नर्स फीमेल के लिए। तो इसमें टोटल जो पोस्ट है वो है आपकी थर्टी सेवन। उसमें जो आपका पे स्केल रहेगा वो रहेगा आपका तेरह हज़ार पाँच सौ पर मंथ। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो उसमें बीएससी नर्सिंग मांगी गई है या फिर जीएनएम का आपका कोर्स होना चाहिए और रजिस्टर्ड होना चाहिए with Haryana nurses registered council में, और Hindi Sanskrit up to matric standard में आपके पास होनी चाहिए। नेक्स्ट है एएनएम की टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज इसमें सत्रह है और इसमें जो पे स्केल रहे रहेगा आपका वो रहेगा नौ हज़ार से लेकर आठ सौ चालीस। एएनएम का कोर्स मांगा गया है किसी भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट गवर्नमेंट से, रजिस्टर्ड मांगा गया है इसमें भी साथ ही साथ आपको हरियाणा नर्स रजिस्ट्रेशन काउंसिल में, और हिंदी और संस्कृत मांगी गई है अप टू मैट्रिक। नेक्स्ट आपकी pharmacist, total number of vacancies इसमें फाइव है और इसमें जो आपका पे रहेगी वो रहेगी बारह हज़ार पाँच सौ पर मंथ। तो क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो इसमें टेन प्लस टू मांगी गई है साइंस के साथ physics and chemistry, diploma in pharmacy from recognise institute और रजिस्टर्ड होना चाहिए as a pharmacist with Haryana pharmacy council under section. Computer proficiency होनी चाहिए साथ ही साथ आपके पास, और नॉलेज ऑफ हिंदी होना चाहिए आपके पास मैट्रिक स्टैंडर्ड में। नेक्स्ट है आपकी ऑप्टोमेट्रिस्ट, एक पोस्ट है इसकी जनरल के लिए और इसमें जो आपका पे रहेगी वो रहेगी आपकी नौ हज़ार आठ सौ चालीस रुपये पर मंथ। डिग्री और डिप्लोमा मांगा गया है in optometry course from recognise institution. Two years का आपका पोस्ट क्वालिफिकेशन का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके रिलेटेड फील्ड में, और हिंदी संस्कृत आपकी अप टू मैट्रिक। ये आपकी वैकेंसीज निकाली गई हैं। तो नेक्स्ट वैकेंसी के ऊपर चलते हैं हम, वो है आपकी जोनल एंटोमोलॉजिस्ट, एक पोस्ट है इसकी आपकी, पे स्केल रहेगा आपकी तेरह हज़ार आठ सौ तीस और एमएससी मांगी गई है जूलॉजी और with entomology as one of the subject और हिंदी संस्कृत आपके पास टेंथ क्लास में सब्जेक्ट होना चाहिए। नेक्स्ट आपकी early interventionist cum special educator, एक पोस्ट है इसमें आपकी, पे स्केल आपका रहेगा सोलह हज़ार नब्बे रुपये पर मंथ, एमएससी मांगी गई है, हिंदी संस्कृत होना चाहिए आपके पास अप टू मैट्रिक। नेक्स्ट है आपकी टी बी एच वी, एक पोस्ट है, पे स्केल आपका नौ हज़ार आठ सौ चालीस रुपये पर मंथ रहेगा, ग्रेजुएशन मांगी गई है या फिर आपका टेन प्लस टू होना चाहिए, experience of working knowledge as M P W, L H V, A N M, health worker, certificate of या फिर higher course in health education में आपके पास कोई सर्टिफिकेट है तो वो भी आप इसमें साथ में लगा सकते हैं। सर्टिफिकेट कोर्स इन कंप्यूटर होना चाहिए मिनिमम दो महीने का और हिंदी संस्कृत आपकी अप टू टेंथ क्लास तक आपके पास होनी चाहिए। नेक्स्ट आपकी सेक्रेटरियल असिस्टेंट, इसमें आपकी एक पोस्ट है, ग्रेजुएशन मांगे गए डिप्लोमा के साथ सेक्रेटरियल असिस्टेंट का, post graduate diploma in computer application with at least fifty five percent marks या फिर आपके पास दो से तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए और नॉलेज होना चाहिए आप, आपको ऑफिस मेंटेनेंस का, रिकॉर्ड मेंटेनेंस का, computer retired from post of superintendent, superintendent assistant equivalent from Haryana government. Hindi Sanskrit आपकी अप टू मैट्रिक मांगी गई है। नेक्स्ट है आपकी अकाउंटेंट, एक पोस्ट है इसमें भी आपकी पे स्केल बारह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ रहेगा। वहीं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो इसमें बीकॉम मांगी गई है फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स के साथ और नॉलेज ऑफ टैली आपको होना चाहिए, one year post qualification experience related to account work आपके पास है तो आपको इसका फ़ायदा मिलेगा। हिंदी संस्कृत आपकी अप टू मैट्रिक। तो ये आपकी वैकेंसीज थी और वैकेंसी भी देख सकते हैं इसमें निकली हुई है, पैरामेडिकल वर्कर की है, एक पोस्ट है इसमें आपकी और पे स्केल रहेगा आपका सात हज़ार पाँच सौ अस्सी रुपये पर मंथ रहेगा। Higher school, higher secondary holding certificate of P M W training या फिर आपके पास M S C B S C है थ्री ईयर एक्सपीरियंस के साथ रिलेटेड फील्ड में, हेल्थ वर्किंग नॉलेज ऑफ आपके पास कंप्यूटर है तो भी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। नेक्स्ट आपकी technician, total number of vacancies ten है इसमें, रजिस्टर्ड होना चाहिए B pharmacy, D pharmacy, G N M, B S M, B S C nursing का और हिंदी संस्कृत आपके पास अप टू मैट्रिक होनी चाहिए। नेक्स्ट आपकी एस टी एल एस, इसमें एक पोस्ट है सी वालों के लिए और इसमें पे स्केल रहेगा आपका सात हज़ार से लेकर पाँच सौ अस्सी रुपये पर मंथ। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो ग्रेजुएशन होना चाहिए, डिप्लोमा होना चाहिए आपके पास मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी में और permanent two wheeler driving licence आपके पास होना चाहिए, साथ ही साथ सर्टिफिकेट कोर्स होना चाहिए कंप्यूटर ऑपरेशन का कम से कम दो महीने का, हिंदी संस्कृत आपके पास टेंथ क्लास में होना चाहिए और मिनिमम वन ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके पास आर एन टी सी बी में। नेक्स्ट है आपका डिविजनल बायोमेडिकल इंजीनियर, एक पोस्ट है जनरल वालों के लिए, इसमें जो आपकी पे स्केल रहेगी वो रहेगी आपकी सोलह हज़ार दो सौ नब्बे पर मंथ। इसमें आपकी बी मांगी गई है, B B tech electronics instrumentation biomedical engineer with experience in biomedical field hospital for installation और साथ ही साथ हिंदी संस्कृत आपकी मांगी गई है आपके टेंथ क्लास में। नेक्स्ट आपकी senior DOTS plus T B H I V supervisor, एक पोस्ट है जनरल वालों के लिए, इसमें जो आपका जो पे स्केल रहेगा वो रहेगा आपका सॉरी कितना है ये, ग्यारह हज़ार एक सौ सत्तर रुपये पर मंथ। और ग्रेजुएशन मांगी गई है इसमें, और सर्टिफिकेट कोर्स होना चाहिए आपके पास कंप्यूटर में, और आपके पास टू व्हीलर का ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, और गुड कम्युनिकेशन स्किल होनी चाहिए, साथ ही साथ आपके पास हिंदी संस्कृत होनी चाहिए आपके पास मैट्रिक स्टैंडर्ड में। तो ये आपकी नंबर ऑफ वैकेंसीज निकाली हैं हरियाणा हिसार में आपकी वैकेंसी निकाली है डिस्ट्रिक्ट हेल्थ फैमिली वेलफेयर में। इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन सॉरी देख सकते हैं आप, इंस्ट्रक्शन दी गई हैं। आप इस फॉर्म को ऑनलाइन फिलअप कर सकते हैं, जिसकी आपकी जो Last date है वो है आपकी 16 अगस्त 2021 और टू हंड्रेड रुपीज़ पर एप्लीकेंट इसमें फ़ीस है एवरी पोस्ट के लिए जनरल कैटेगरी वालों के लिए, और हंड्रेड रुपीज़ फ़ीस है आपकी रिजर्व कैटेगरी वालों के लिए। आपकी पोस्ट वाइज डेट, टाइम और वेन्यू फॉर रिटन टेस्ट आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगा, आप वहाँ पे जाके इसको चेक कर सकते हैं। तो मिनिमम जो इसको पासिंग्स के लिए है, मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी, इंटरव्यू में जिनको बुलाया जाएगा, आपकी मिनिमम जो है वो आपकी फोर्टी परसेंट है, फोर्टी परसेंट आपको कम से कम मार्क्स लेने पड़ेंगे। और M B B S medical officer जो है स्पेशलिस्ट है, उसके लिए किसी प्रकार का कोई एग्जाम नहीं होगा, डायरेक्ट इंटरव्यू होगा आपका, ठीक है। और आप फॉर्म भरते वक्त आपका contact number, email ID, postal address, pin code और passport size photo, signature, thumb impression, documents of education qualification, ये सब आप अपने साथ में ज़रूर लगाएं। और साथ ही साथ आपको टाइम ऑफ टेस्ट और इंटरव्यू में आपके पास होने चाहिए। तो इस ऑनलाइन फॉर्म को आप फिलअप कर दीजिएगा। आपकी बहुत ही अच्छी खासी वैकेंसी निकाली है और ऑनलाइन इस फॉर्म को आप फिलअप कर सकते हैं, जिसकी Last date आपकी सोलह अगस्त दो हज़ार इक्कीस है। District health and family welfare society Hisar में आपकी वैकेंसी निकाली गई है। वीडियो अगर आपको नॉलेजेबल लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you.